नमस्कार, आप सुन रहे हैं स्टोरी हाउ का डिजिटल बुलेटिन और मैं हूँ आपके साथ नितेश। सबसे पहले बात करते हैं देश में बढ़ते corona virus की। देश में covid 19 के एक दिन में 20,021 नए मामले सामने आए, जिसके बाद संक्रमण के कुल मामले बढ़कर एक करोड़ दो लाख के पार हो गए हैं। वहीं केंद्र सरकार covid 19 टीकाकरण की व्यवस्थाओं के आकलन के लिए आज से पंजाब, असम, आंध्र प्रदेश और गुजरात में ड्राई रन भी शुरू किया है। भारत में पिछले 24 घंटों में दो सौ उनासी मरीजों की मौत corona virus के कारण हुई है, जिसके बाद कुल मृतकों की संख्या एक लाख सैंतालीस हजार नौ सौ एक हो गई है। स्वास्थ्य मंत्रालय के आंकड़ों के अनुसार देश में अब दो लाख सतहत्तर हजार तीन सौ दस मरीजों का इलाज चल रहा है। ये संख्या कुल मामलों की केवल दो दशमलव बहत्तर प्रतिशत है। देश भर में इस बीमारी से ठीक होने वाले लोगों की संख्या बढ़कर सत्तानवे लाख बयासी हजार छह सौ उनहत्तर हो गई, जिससे स्वस्थ होने वालों की राष्ट्रीय दर बढ़कर पिचानवे दशमलव तिरासी प्रतिशत पहुँच गई। अब बढ़ते हैं दूसरी खबर की ओर। उत्तराखंड के मुख्यमंत्री त्रिवेंद्र सिंह रावत को सोमवार को दिल्ली के एम्स अस्पताल में शिफ्ट किया गया। बीती रात फेफड़ों में संक्रमण के चलते उन्हें दिल्ली लाया गया। इससे पहले वो देहरादून के दून अस्पताल में भर्ती थे। कोरोना संक्रमण की चपेट में आने के बाद से उनका इलाज अस्पताल में किया जा रहा था। एक हफ्ते पहले तक वो डॉक्टरों के दिशा निर्देश पर होम आइसोलेशन में रह रहे थे, लेकिन स्वास्थ्य में सुधार नहीं होने के चलते उन्हें अस्पताल में भर्ती कराया गया था। बता दें कि एक दिन में covid 19 के 20,021 नए मामले सामने आने के बाद देश में संक्रमण के मामले बढ़कर सोमवार को एक करोड़ दो लाख सात हजार आठ सौ इकहत्तर हो गए, जिनमें से सतानबे दशमलव बयासी लाख से अधिक लोग संक्रमण मुक्त हो चुके हैं। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय की ओर से सुबह आठ बजे जारी किए गए अद्यतन आंकड़ों के अनुसार दो सौ उनासी और लोगों की मौत के बाद मृतक संख्या बढ़कर एक लाख सैंतालीस हजार नौ सौ एक हो गई। आंकड़ों के अनुसार सत्तानवे लाख बयासी हजार छह सौ उनहत्तर लोगों के संक्रमण मुक्त होने के साथ ही देश में मरीजों के ठीक होने की दर बढ़कर पिचानवे दशमलव तिरासी प्रतिशत हो गई। रुख करते हैं आज की तीसरी खबर का। प्रधानमंत्री Narendra Modi ने कहा है कि 2025 तक देश के 25 से ज्यादा शहरों तक मेट्रो सेवा पहुँच जाएगी। उन्होंने कहा कि वर्तमान समय में 18 शहरों के लोग मेट्रो से सफर कर रहे हैं और अगले पांच सालों में 25 से ज्यादा शहरों को मेट्रो सेवा का लाभ मिल सकेगा। PM Modi ने मेक इंडिया के बारे में बात करते हुए कहा, देश में पहली मेट्रो अटल जी के प्रयासों से शुरू हुई थी। जब हमारी सरकार 2014 में बनी थी तब केवल पांच शहरों में मेट्रो सेवाएँ थीं और आज 18 शहरों में मेट्रो रेल सेवा है। 2025 तक हम इस सेवा को 25 से अधिक शहरों तक ले जाएँगे। उन्होंने कहा, मेट्रो सेवाओं के विस्तार के लिए मेक इन इंडिया बहुत महत्वपूर्ण है। ये लागत को कम करता है, विदेशी मुद्रा बचाता है और लोगों को अधिक रोजगार प्रदान करता है। प्रधानमंत्री ने Delhi Metro की मेजेंटा लाइन पर भारत की पहली ड्राइवरलेस ट्रेन का उद्घाटन किया और वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से आज एयरपोर्ट एक्सप्रेस लाइन पर national common mobility card launch किया।
बढ़ते हैं आज की चौथी खबर की ओर। प्रधानमंत्री Narendra Modi ने भाजपा नेता अरुण जेटली को उनकी जयंती पर सोमवार को श्रद्धांजलि दी और कहा कि उनका ओजस्वी व्यक्तित्व, बुद्धिमत्ता, कानूनी समझ और हाजिर जवाबी को वो सभी लोग याद करते हैं, जो उनके काफी निकट थे। अन्य भाजपा नेताओं ने भी पूर्व वित्त मंत्री को याद किया। जेटली कई साल तक पार्टी की सबसे मुखर आवाज वाले नेताओं में शामिल रहे और उन्हें सबसे सूक्ष्म राजनीतिक समझ वाले नेताओं में से एक माना जाता है। जेटली का जन्म उन्नीस सौ बावन में हुआ था, जबकि लंबी बीमारी के बाद 24 अगस्त 2019 को उनका निधन हो गया था। अरुण जेटली ने वित्त मंत्री, रक्षा मंत्री समेत अन्य कई अहम पदों पर कार्यभार संभाला। अरुण जेटली की गिनती बीजेपी के उन नेताओं में होती है जो मुश्किल के समय में हमेशा पार्टी के लिए काम आए। कोई कानूनी मसला हो, संसद में विपक्ष को जवाब देना हो या फिर विपक्ष में रहते हुए सरकार को घेरना हो, अरुण जेटली ने बीजेपी के लिए हमेशा अगुवाई की है। सोमवार को ही उनकी जयंती के अवसर पर नई दिल्ली में क्रिकेट स्टेडियम में उनकी मूर्ति का अनावरण होना है। अब रुख करते हैं आज की पांचवी और आखिरी खबर का। अन्ना हजारे ने किसानों के मुद्दों पर अब केंद्र सरकार को प्रदर्शन की चेतावनी दी है। अन्ना हजारे ने कहा कि वो भूख हड़ताल करेंगे। अन्ना हजारे ने कहा कि वो जनवरी के अंत तक प्रदर्शन करेंगे। केंद्र सरकार पर मुझे कोई यकीन नहीं है। केंद्र सरकार सिर्फ खोखले वादे करती है। महाराष्ट्र के अहमदनगर जिले के रालेगण सिद्धि गांव में अन्ना हजारे ने कहा कि वो किसानों के लिए पिछले तीन साल से प्रदर्शन कर रहे हैं, लेकिन सरकार ने इन मुद्दों के समाधान के लिए कोई कदम नहीं उठाया। अन्ना हजारे ने 14 दिसंबर को केंद्रीय कृषि मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर को पत्र लिखकर चेतावनी दी थी कि एमएस स्वामीनाथन समिति की अनुशंसाओं को लागू करने और कृषि लागत एवं मूल्य आयोग को स्वायत्तता प्रदान करने संबंधी उनकी मांगों को स्वीकार नहीं किया गया तो वो भूख हड़ताल करेंगे। गौरतलब है कि केंद्र सरकार सितंबर में पारित इन तीनों कृषि कानूनों को जहां कृषि क्षेत्र में बड़े सुधार के तौर पर पेश कर रही है, वहीं प्रदर्शनकारी किसानों ने आशंका जताई है कि नए कानूनों से एमएसपी और मंडी व्यवस्था खत्म हो जाएगी और वो बड़े कॉरपोरेट पर निर्भर हो जाएगी। किसान दिल्ली से लगी सीमाओं पर एक महीने से अधिक समय से इन कृषि कानूनों के खिलाफ प्रदर्शन कर रहे हैं। आज के मुख्य समाचारों में फिलहाल इतना ही। नमस्कार।